क्या कर्ण सच में ब्रह्मास्त्र का ज्ञान भूल गए थे? महाभारत के ऊपर जितने भी टीवी सीरियल बने हुए हैं उनमें देखा गया है कि अंतिम युद्ध में जब कर्ण ब्रह्मास्त्र का आह्वान करते हैं तब वे ब्रह्मास्त्र का स्मरण नहीं कर पा रहे थे। लेकिन क्या होगा अगर मैं आपको बताऊं कि कर्ण कभी ब्रह्मास्त्र भूले ही नहीं थे? जो आप जानते हैं वो सरासर झूठ है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप भी श्री कृष्ण भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण अवश्य ही लिखें। महाभारत के ऊपर आज तक जितने भी टीवी सीरियल बने हैं उन सब के अनुसार कर्ण अर्जुन अंतिम युद्ध में ब्रह्मास्त्र का प्रयोग हुआ ही नहीं। इन सीरियलों के अनुसार ब्रह्मास्त्र के प्रयोग से पूरे पृथ्वी का विनाश हो जाता, इसलिए कर्ण अर्जुन अपने अंतिम युद्ध में ब्रह्मास्त्र का प्रयोग कभी भी किया ही नहीं। दोस्तों, सारे टीवी सीरियल्स में दिखाया गया है कि कर्ण ब्रह्मास्त्र का ज्ञान भूल चुके थे, लेकिन यह बात बिल्कुल भी सच नहीं है। महर्षि वेद व्यास के रचित महाभारत के अनुसार कर्ण अर्जुन अंतिम युद्ध में ब्रह्मास्त्र का प्रयोग बहुत बार हुआ था। चलिए जानते हैं कि इस बारे में कि अर्जुन ने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग कितनी बार कर्ण पर किया था और कितनी बार कर्ण ने अर्जुन पर ब्रह्मास्त्र चलाया। कर्ण अर्जुन अंतिम युद्ध महाभारत का सबसे भयानक युद्ध था। युद्ध के शुरुआत से ही अर्जुन के चलाए गए सारे अस्त्र को कर्ण नष्ट करते जा रहे थे। ये देखकर भीम बहुत क्रोधित हो उठे। उन्होंने अर्जुन से कहा, अर्जुन, आज तुम्हारी आंखों के सामने कर्ण ने कैसे प्रमुख पंचाल योद्धाओं को मार डाला। तुम्हें तो पूर्व कॉल में देवता भी नहीं जीत पाए। तुम सच में भगवान शंकर की भुजाओं से टक्कर ले चुके हो। फिर भी कर्ण ने तुम्हारे चलाए हुए सारे अस्त्र को नष्ट कर दिया। अर्जुन के बाणों को कर्ण के बाणों से नष्ट हुआ देखकर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा, अर्जुन, क्या बात है, तुमने आज जितनी बार प्रहार किया है उतनी बार कर्ण ने तुम्हारे अस्त्र को अपने अस्त्र से नष्ट कर दिया है। आज तुम पर कौन सा मोह छा रहा है? देखो तुम्हारे शत्रु कौरव कैसे सिंहनाद कर रहे हैं। कर्ण को आगे करके सब लोग यही समझ रहे हैं कि तुम्हारा अस्त्र इसके अस्त्रों द्वारा नष्ट होता जा रहा है। जरूरत हो तो तुम मेरे सुदर्शन चक्र को ले लो और इससे कर्ण का मस्तक काट दो। श्री कृष्ण की बात सुनकर अर्जुन ने उनसे कहा, प्रभु कर्ण के वध के लिए अब मैं महान एवं भयंकर अस्त्र प्रकट कर रहा हूं। इसके लिए आप ब्रह्मा जी, शंकर जी और सारे देवता आज्ञा दे। यह कहकर अर्जुन ने उत्तम ब्रह्मास्त्र को प्रकट किया, लेकिन कर्ण ने बाणों की वर्षा करके उस अस्त्र को भी नष्ट कर दिया। अर्जुन के ब्रह्मास्त्र को कर्ण द्वारा नष्ट हुआ देखकर बलवंत भीमसेन फिर से क्रोध से जल उठे और अर्जुन से बोले, अर्जुन, तुम दूसरे किसी श्रेष्ठ अस्त्र का प्रयोग करो। तब अर्जुन किसी दूसरे दिव्यास्त्रों का प्रयोग करने लगे। दूसरी बार जब अर्जुन के सारे बाण कर्ण काटते जा रहे थे, तब भगवान श्री कृष्ण जी ने अर्जुन से कहा, पार्थ, कर्ण तुम्हारे बाणों को नष्ट करता जा रहा है, तुम दूसरा कोई उत्तम अस्त्र छोड़ो। तब अर्जुन ने ब्रह्मास्त्र को छोड़कर उससे बाणों की छड़ी लगा दी। mahabharat में सिर्फ अर्जुन ने ब्रह्मास्त्र नहीं चलाया था, कर्ण ने भी अर्जुन पर बहुत बार ब्रह्मास्त्र चलाया था। जब अर्जुन ने अपने बाणों से कर्ण को घायल कर दिया था, तब कर्ण ने धैर्य धारण करके ब्रह्मास्त्र को प्रकट किया था। कर्ण के इस ब्रह्मास्त्र को अर्जुन ने इंद्रास्त्र से दबा दिया था। अंतिम युद्ध में जब कर्ण के रथ का पहिया धस गया था, तब कर्ण अर्जुन पर ब्रह्मास्त्र चलाकर बाणों की झड़ी लगा दिया था और अपने रथ के पहिए को उठाने के लिए चले गए थे। दोस्तों, आपके मन में यह सवाल उठ रहा होगा कि भगवान परशुराम ने कर्ण को जो श्राप दिया था उसका क्या हुआ। यह सच है कि भगवान परशुराम ने कर्ण को ब्रह्मास्त्र भूलने का श्राप दिया था, लेकिन कर्ण में इतना मानसिक शक्ति था कि वो श्राप को विफल करके ब्रह्मास्त्र चला दिया था। तो क्या भगवान परशुराम ने कर्ण को जो श्राप दिया था वो पूरी तरह विफल हो गया था? कर्ण भले ही ब्रह्मास्त्र चलाने में सफल रहे, लेकिन अंतिम समय में वे अपना भार्गव अस्त्र चलाना भूल गए थे। ये वही भार्गव अस्त्र था जिसके प्रयोग से कर्ण ने पांडव सेना का भारी विध्वंस किया था। ये वही भार्गव अस्त्र था जिससे बचने के लिए महाधनुर्धर अर्जुन को भी रण छोड़कर बाहर जाना पड़ा था।
दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और आप सबसे शक्तिशाली योद्धा किसे मानते हैं, अर्जुन, कर्ण या फिर किसी और को? अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। सच्चे सनातनी कमेंट में जय श्री राम, जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें।